Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज का जो टॉपिक है, आज हमारा जो टॉपिक है वो है Matrix Color Class का। Matrix Color Class का इस मैंने पहले वीडियो बनाई हुई है, लेकिन काफ़ी लोगों ने मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज किया था कि इसकी जो प्रॉपर जो थ्योरी है, मतलब बेस से लेके फैशन सेट तक, और जो इनमें कौन कौन से कलर ट्यूब आते हैं, हाईलाइट्स में कौन से कलर ट्यूब इनके यूज़ किए जा सकते हैं और हाई लिफ्टिंग में कौन से किए जा सकते हैं, इसके ऊपर आज हम प्रॉपर बात करने वाले हैं गाइस। और स्टार्टिंग से हमेशा हम जब कलर की बात करें तो हम हमेशा बेस कलर से स्टार्ट करते हैं गाइस। आज हम मैट्रिक्स कलर के बारे में बात करेंगे। वही सेम गाइस के जो रिफ्लेक्शंस वगैरह होते हैं वो लोरियल से मैच करते हैं, और कौन से थोड़े डिफरेंट है कौन से इसमें नहीं है, आज प्रॉपर इस टॉपिक पे हम आज बात करने वाले हैं। तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस स्टार्ट करते हैं हम बेस कलर से। गाइस आप सभी को पता है, मैंने अपने हर एक वीडियो में बताया हुआ भी है, लोरियल की जब थ्योरी पढ़ी थी हमने, शॉर्सकॉफ वेला की पढ़ी थी, सब में जो एक से दस तक के बेस कलर होते हैं, जो बेस कलर जो होते हैं हमारे गाइस, ये देखिए वन से लेके टेन से स्टार्ट होते हैं। और हमेशा जब ये हम बेस कलर लिखते हैं तो गाइस ये देखिए हमेशा हम ऊपर से गिनती स्टार्ट करते हैं, एक दो तीन चार, लेकिन सब इसमें उल्टा होता है। हमेशा हमारी स्टार्टिंग गिनती जो होती है वो नीचे से ऊपर की साइड जाती है। ऐसा क्यों होता है गाइस, इसका भी मैं आपको रीज़न बता देता हूँ। क्योंकि गाइस क्या होता है, देखिए जैसे हमारे एक जो नंबर है ये देखिए काफ़ी ज़्यादा डार्क, यानी कि ये एकदम ब्लू ब्लैक यानी कि जेड ब्लैक है, फिर दूसरा black, dark brown, medium brown, light brown, ये जैसे ब्राउन की सीरीज ऊपर जाते धीरे धीरे देखिए हम लाइट की तरफ जा रहे हैं कलर में हमारे तरफ, इसलिए बोला जाता है लाइट को हमारे में ब्राइट बोला जाता है कलर की लैंग्वेज में। कितने क्लाइंट है बोलते हैं हमें लाइट कलर कर दो, तो हमने ना हमें क्या सोचते हैं कि ज़्यादा ब्राइट करना है, क्लाइंट सोचती है लाइट बिल्कुल डीप एकदम डार्क की साइड। तो हमेशा जब हम ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं तो गाइस हम डार्क की तरफ जाते हैं। देखिए ब्लैक की तरफ पहुंच गए गोल्ड से, ब्लैक से गोल्ड की तरफ ऊपर पहुंचे तो ऊपर लाइट, तो हमेशा लाइट क्या होता है ऊपर, तो हमेशा इस कलर को हम इसलिए नीचे से गिनती स्टार्ट करते हैं ऊपर की साइड, यानी कि हम लाइट कर रहे हैं, और ऊपर से जब नीचे आते हैं तो डार्कनिंग कर रहे हैं, लाइट यानी कि लिफ्ट। तो लिफ्टिंग लिफ्ट कैसे चलती है, नीचे से ऊपर जाते तब तो माइंड में आता है ना लिफ्ट, लिफ्ट हो रहा है, तो इसलिए हम नीचे से हमेशा बेस कलर की गिनती स्टार्ट करते हैं, लिफ्ट ऊपर की तरफ होता है। ये देखिए जैसे क्लाइंट का चार नंबर का बाल है तो ऊपर आठ पे जाना है, तो हम क्या कर रहे हैं लिफ्ट कर रहे हैं, नीचे से ऊपर की साइड जा रहे हैं। और गाइस ये हमारे जो बेस कलर होते हैं सेम दस तक होते हैं इसमें भी, और इसके जो जैसे कि लोरियल में जेड ब्लैक होता है इसमें ब्लू ब्लैक है, कोई मतलब वो नहीं है चेंजिंग वगैरह, बस ब्लू ब्लैक वो जेड ब्लैक लिखते हैं तो सेम एक ही होता है, क्योंकि दिखते दोनों ही जेड ब्लैक है। बस ये होता है कि इन्होंने इसमें दर्शाया गया है कि ब्लैक के अंदर भी थोड़े से जो पिगमेंट ब्लू के होते हैं।
और जैसे black, dark brown, medium brown, light brown, dark brown, ये सारे इनके बेस कलर है। तो गाइस ये हो गए इनके बेस कलर। और बेस कलर इस दिखते कैसे, देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। पाँच नंबर का जो है इतना देखिए हल्का सा ब्राउन दिख रहा है, चार का थोड़ा सा उससे डार्क हो जाएगा, तीन का उससे डार्क हो जाएगा, दो एक की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा डार्क हो जाते हैं। आठ का बाल देखिए इस तरीके का होता है, नौ का ये देखिए, दस के पिगमेंट में बिल्कुल येलो थोड़ा सा कम रहता है, देखिए इसमें येलो ज़्यादा है। I hope guys आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। ये हो गए हमारे बेस कलर। और गाइस बात करते हैं हम फैशन सेट के बारे में। और गाइस ये है इनकी फैशन सेड, ये देखिए गाइस जिसको हम बोलते हैं रिफ्लेक्शन, जो होती है हमारी पॉइंट में। बेस कलर तो हमारे मतलब सिंगल सिंगल गिनती में होते हैं, ये पॉइंट में होते हैं हमेशा। और पॉइंट जीरो से लेकर पॉइंट एट तक होता है। और जैसे कि उसमें लोरियल में भी आपने देखा होगा एट पॉइंट एट तक रिफ्लेक्शन होती है। इसमें जीरो जो होती है पॉइंट जीरो वो हमारी न्यूट्रल होती है, इंटेंसिटी जो बढ़ाता है हमारे कलर को। पॉइंट वन एस है, पॉइंट टू वॉयलेट है, पॉइंट थ्री गोल्ड है, पॉइंट फोर कॉपर है, पॉइंट फाइव मोहगनी है, पॉइंट सिक्स रेड है, पॉइंट एट मो मोका है। लेकिन इसमें एक चीज़ मिसिंग है गाइस, किस किस को पता चल गया क्या मिसिंग है कमेंट करके जरूर बताना। इसमें पॉइंट सेवन मिसिंग है, जो हमारे लोरियल में है मैट, जिसे हम बोलते हैं ग्रीन। पॉइंट सेवन गाइस, अब पता नहीं शायद मैट्रिक्स में आ गया होगा, पहले पॉइंट सेवन इसमें बिल्कुल भी रिफ्लेक्शन नहीं थी पॉइंट सेवन की। तो ये हमारी रिफ्लेक्शंस होती है, जैसे हम इसको किसी बेस कलर के साथ ऐड करते हैं तो कलर हमारा उसी रिफ्लेक्शन में जाता है। मान लीजिए ये पॉइंट थ्री है, ये है गोल्ड, तो हम क्या करते हैं सेवन पॉइंट, तो बेस सात नंबर का हमने बेस और इसमें पॉइंट थ्री रिफ्लेक्शन है, सेवन पॉइंट थ्री का कलर ट्यूब लिया है तो हमारे को ये कौन सी रिफ्लेक्शन देगा, गोल्ड की, क्योंकि पॉइंट थ्री हमारा गोल्ड हैगा। ये बिल्कुल बेसिक से आपको समझा रहा हूँ कि काफ़ी जो लोग इंस्टाग्राम पे कमेंट कर रहे थे कि मैट्रिक्स की थ्योरी क्या है गाइस, ये सेम लोरियल की ही तरह ही थ्योरी है इनकी भी, पर थोड़े से जो रिफ्लेक्शन थोड़े अलग होते हैं, लेकिन इसके तो सेम लोरियल की रिफ्लेक्शन सेम है। पॉइंट फाइव मोहगनी है, लोरियल का भी मोहगनी है, पॉइंट फोर कॉपर है और लोरियल का भी कॉपर है। ये हो गई हमारी फैशन सेट। जैसे मान लीजिए इस क्लाइंट को किसी चॉकलेट सेट में जाना है तो आप क्या कर सकते हो, पॉइंट एट की रिफ्लेक्शन यूज कर, यूज़ कर सकते हो। और जितनी आपको डेप्थ चाहिए कलर की, चाहे मान लीजिए सेवन पॉइंट एट, अगर उससे ज़्यादा देखना दिखना कलर जाते देखना चाहते हो कि और मतलब गहराई में कलर दिखे, उनकी इंटेंसिटी ज़्यादा अच्छी है, तो एट पॉइंट एट कर लो। और इनके कलर ट्यूब इस तरीके से आते हैं, देखिए एट एम लिखा होता है, यानी एम मतलब मौका और एट हमारी डेप्थ हो गई। ठीक है गाइस, जैसे कि seven G, seven point three colour जो होगा इनका वो होगा सेवन जी के नाम से होगा, पॉइंट थ्री यानी कि गोल्ड, गोल्ड की स्पेलिंग जी से होती है ना, तो इस तरीके से इनका कलर आता है। मान लीजिए सेवन पॉइंट वन कलर है, सेवन पॉइंट वन कलर, तो एस यानी ए, सेवन ए कलर आएगा।
इस तरीके से इनके कलर ट्यूब वगैरह आती है। और गाइस और बात कर लेते हैं इसमें कौन कौन से कलर ट्यूब्स अवेलेबल है और कौन कौन से हाई लिफ्टिंग में हम उसे यूज़ कर सकते हैं हाईलाइटिंग वगैरह में। और गाइस बेस और फैशन सेट के हमने बात कर ली और गाइस हम बात करते हैं Socolor के बारे में। अब इसकी जो पैकेजिंग है पहले इस तरीके की थी, अब पैकेजिंग जो है वो काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुकी है, लेकिन फैमिली वो अभी भी Socolor की है। तो गाइस अब पैकिंग की चेंज होने की बात करते हैं, स्टिक्स वालों ने भी अपनी पैकिंग चेंज कर दी है। स्टिक्स की ट्यूब जो पहले आती थी ना गोल्डन गोल्डन में एकदम शाइनिंग, अब उन्होंने भी अपनी पैकिंग चेंज कर दी है, थोड़ी मैट लुक में वापस पैकिंग को बना दिया है। तो गाइस Socolor जो है गाइस इसमें ग्रे कवरेज के कलर आते हैं और फैशन सेट के भी कलर भी आते हैं। ग्रे कवरेज के जो कलर होते हैं हमारे वो एक दो तीन चार पाँच छः जो बेस कलर नॉर्मल होते हैं जो हमारे ग्रे कवरेज में काम आते हैं। और फैशन सेट में इसकी बात करें तो देखो एक तो ग्रे न्यूट्रल कलर आते हैं इसमें जो हमारे ग्रे कवरेज के लिए हो गए, warm colour, warm brown, cool brown, chocolate and red, इस तरीके के Socolor कलर अवेलेबल करता है। और इसको हम तो ट्वेंटी थर्टी फोर्टी वॉल्यूम में भी यूज़ कर सकते हैं जितनी आपको डेप्थ चाहिए अकॉर्डिंग टू हेयर टेक्सचर। और जो इनके कलर टाइमिंग होती है लगाने की थर्टी फाइव मिनट्स होते हैं इनका नेचुरल हेयर पे, फोर्टी फाइव मिनट्स लगते हैं रेसिस्टेंट वाइट हेयर पे, यानी कि जिनके एकदम पके हुए वाइट हेयर होते हैं ना गाइस, उनको हमें फोर्टी फाइव मिनट्स हमें हेयर पे रखना होता है कलर को। और गाइस इसका मिक्सिंग रेशियो की बात करें तो one is to one and half इसका मिक्सिंग रेशियो होता है, यानी कि अगर आप न एक ट्यूब पूरी नब्बे ग्राम की ले रहे हो तो one thirty five M L आपको ऑक्सीडेंट यानी कि हाइड्रोजन पेरोक्साइड डेवलपर डालना पड़ेगा। अगर हाफ ट्यूब ले रहे हो आप फोर्टी फाइव ग्राम की तो सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े सड़सठ एम एल आपको डेवलपर डालना होगा। तो गाइस और कलर की इसमें बात कर लेते हैं। Wonderbrown सीरीज़ गाइस, इसमें Wonderbrown सीरीज़ आती है। ये क्या करता है गाइस, फिफ्टी परसेंट आपको ग्रे कवरेज देता है। फिफ्टी परसेंट ग्रे कवरेज के साथ साथ ये जो शेड जो देता है आपको ब्राउन सीरीज़ की शेड देता है। काफ़ी लोग ब्राउन सीरीज़ पसंद करते हो, इंडियन स्किन पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है ब्राउन कलर। और गाइस इसमें जो सेवनटीन शेड्स आते हैं लेवल फोर फाइव एंड सेवन तक, सेवन तक का आपको फिफ्टी परसेंट ग्रे कवरेज मिल रहा है। तो गाइस काफ़ी ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट हो जाता है। और इसकी जो मिक्सिंग रेशियो होती है गाइस, सेम मिक्सिंग रेशियो होती है one is to one and half रहती है। और डेवलपमेंट डेवलपमेंट टाइमिंग जो रहती है वो थर्टी फाइव मिनट्स आपकी इसकी टाइमिंग रहती है। और रेसिस्टेंट हेयर पे आप फोर्टी फाइव मिनट्स रख सकते हो। और गाइस इसकी जो एक सीरीज़ है Wonderblack, ये तो गाइस सीरीज़ जो है बंद हो चुकी है, ये हंड्रेड परसेंट ग्रे कवरेज देती थी। और गाइस ये जो Wonderblack सीरीज़ थी तो ये सीरीज़ इसलिए बंद हुई थी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो हेयर हंड्रेड परसेंट ग्रे देती थी, लेकिन ये जो इसकी सीरीज़ आती थी two N, three V R, three N and four N, यानी कि काफ़ी ज़्यादा डेप्थ इनके नीचे थी, तो बहुत ज़्यादा डार्क मतलब ब्लैक कलर देते थे। और आजकल किसी को भी ब्लैक कलर प्रॉपर पसंद नहीं है क्योंकि एक आर्टिफिशियल हेयर लगता है। तो Wonderblack को बंद करने के बाद ही ये Wonderbrown कलर लेकर आए थे।
और गाइस वंडर सीरीज़ की बात चल रही है तो Wondered कलर हम भूल भी कैसे सकते हैं। इसमें फोर सेट आते हैं और काफ़ी ज़्यादा अल्टीमेट सेट्स आते हैं। और ये रेड कलर करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इजी मेथड तरीका होता है, क्योंकि इसमें आप डायरेक्ट भी करो तो आपका रेड काफ़ी ज़्यादा अच्छा इसमें आ जाता है। जैसे कि आप किसी और का एल एट्टी नाइन टाइप का करते हो, इसमें अच्छे से वो आ जाता है। आप इसमें आता है एक फाइव डबल आर, यानी कि फाइव पॉइंट डबल सिक्स हो गया, जैसे मैंने आपको बताया था सिक्स पॉइंट सिक्स होता है रेड, तो इसमें डबल रेड की मात्रा है। और एक आता है सिक्स डबल आर, एक आता है फोर आर वी यानी कि रेड वॉयलेट, एक आता है सिक्स आर वी यानी कि सिक्स सिक्स रेड वॉयलेट। तो गाइस सिक्स डबल आर और सिक्स आर वी में क्या फ़र्क है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप डायरेक्ट कलर कर रहे हो तो आप सिक्स डबल आर लगाओ, ठीक है गाइस। और अगर आप प्री लाइट कलर करके कर रहे हो तो आप सिक्स आर वी लगाओ। Are we six R V इसलिए आप लगाओ क्योंकि जब आप प्री लाइट करोगे तो प्री लाइट करने के बाद आपको थोड़ा सा जो है येलो पिगमेंट देखने को मिलता है, और येलो पिगमेंट को न्यूट्रलाइज जो करता है वो है वॉयलेट, यानी कि हमारा पॉइंट टू। तो इसमें वॉयलेट ऐड है तो वॉयलेट आपका इसको न्यूट्रलाइज कर देगा येलो को, और आपका जो कलर आएगा सिक्स आर, यानी कि आपका जो कलर आएगा प्रॉपर रेड आएगा। थोड़ा येलो को न्यूट्रलाइज करने के लिए वॉयलेट दे रखा है। और जो इसमें थोड़ी सी रिफ्लेक्शन जो आती है आपकी ना, थोड़ी सी डुअल रिफ्लेक्शन आती है, थोड़ी सी जो है वॉयलेट की रिफ्लेक्शन देखने को आपको मिलती है। और वैसे वरना ये सीरीज आपकी Wondered की है। और मिक्सिंग रेशियो की बात करें तो इसका भी mixing ratio one is to one and half है। तो डेवलपमेंट टाइम इनका थर्टी फाइव मिनट्स है। आप अकॉर्डिंग टू हेयर टेक्सचर रख सकते हो। अगर ज़्यादा मोटा हेयर तो आप थोड़े फोर्टी फाइव मिनट्स तक आप रख सकते हो। और गाइस अब बात करते हैं Socolor 12 Series, सबसे बेस्ट कलर है। आप डायरेक्ट लिफ्टिंग कर सकते हो। अगर किसी क्लाइंट को प्री लाइटनिंग नहीं करानी होती, जैसे कि आप मैंने अपनी वीडियो में बना रखा है ट्वेल्व पॉइंट वन लोरियल का, ट्वेल्व डैश टू श्वार्ज़कॉफ का, इस तरीके की जो सीरीज़ होती है काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर देती है और डायरेक्ट कलर करने पे भी बहुत अच्छा आपका कलर आ जाता है। और कितना भी मतलब ब्लैक हेयर हो, तीन नंबर का भी अच्छी लिफ्टिंग आपको डायरेक्ट देखने को मिल जाती है अकॉर्डिंग टू नेचुरल जो कलर होते हैं छः सात आठ नौ दस नंबर के। तो गाइस ये हम देखिए फॉर हाईलाइट्स, हाईलाइट्स में यूज़ कर सकते हैं। पैनल जो आप मतलब कार्डबोर्ड लगा के कलर्स करते हैं, स्लाइस एंड ग्लोबल कलरेशन में। ये देखिए एक कलर ट्वेल्व सीरीज़ को आप हाईलाइट में भी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। इसकी जो सीरीज़ आती है ये आती है ट्वेल्व, ट्वेल्व एन यानी कि super light blonde. Direct use करो, अच्छी बात है। ट्वेल्व पॉइंट वन यानी कि मैंने क्या था बताया था आपको, ट्वेल्व पॉइंट वन जो कलर है ये है एस, तो इसका कलर जो आता है ट्वेल्व ए के नाम से आता है। ये देखिए twelve A super light cool blonde. और गाइस अगर आपको थोड़ा कॉपर में जाना है, कॉपर की साइड जाना है, यानी कि कॉपर यानी कि हीना कोटेड हेयर पे आप काम कर रहे हो, आपको डायरेक्ट कलर चाहिए तो आप 12.4 यानी कि 12 सी यूज़ कर सकते हैं। इसमें कॉपर का पिगमेंट होता है और हीना कोटेड हेयर पे काफ़ी ज़्यादा कॉपर मोहनी कलर अच्छे से आ जाते हैं। 12.5 की बात करें तो गाइस आप chocolate super light blonde colour use कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर है। और आपका जो चॉकलेट सुपर लाइट ब्लॉन्ड का मतलब यानी कि अच्छी इंटेंसिटी के साथ आपका आता है। और 12.35 थोड़ा सा वार्म की तरफ आएगा, यानी कि 0.3 यानी कि हमारा हो गया गोल्ड। और गाइस 0.5 जो हो गया हमारा वो हो गया हमारा महोगनी। काफ़ी ज़्यादा अच्छा कलर है। अगर आपको इन सबके प्रैक्टिकल चाहिए, अब मैं आपको वीडियो बनाकर दिखा दूंगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। मैं इसकी शेड अभी आपको मैं दिखा दूंगा कि एक सैंपल करके कि इस तरीके की इनकी शेड आती है, यानी कि आप समझ गए होंगे जितनी भी ये Socolor की 12 सीरीज है आप इसको डायरेक्ट यूज़ कर सकते हो, हाईलाइट में यूज़ कर सकते हो, पैनल स्लाइस ग्लोबल कलरेशन यानी प्रॉपर ग्लोबल आप कर रहे हो इसे यूज़ कर सकते हो 20 30 40 में। मिक्सिंग रेशियो की बात करें तो one is to one and half का है इसका मिक्सिंग रेशियो, और नेचुरल हेयर पे इसकी 35 मिनट्स टाइमिंग है। और अकॉर्डिंग टू हेयर टेक्सचर आप देख सकते हो 45 मिनट्स आप रख सकते हो। तो गाइस सारी हमने बात कर ली है, तो एक बस मैट्रिक्स का हमारा ब्लोंडर रह गया, ब्लोंडर के ऊपर भी हम बात कर लेते हैं। गाइस मैट्रिक्स का जो ब्लोंडर है वो लाइट मास्टर के नाम से आता है, इस तरीके का होता है, इसका बॉक्स में भी आता है और इस मतलब बॉक्स का मतलब बड़ी पैकेट आती है इसकी, मतलब इसी तरीके की होती है, इस तरीके से खोलने वाली। और ये ब्लोंडर इसका जो आता है गाइस, इसको आप 20 वॉल्यूम, 30 वॉल्यूम, 40 वॉल्यूम में कैसे भी यूज़ कर सकते हो, मैं आपको बता देता हूँ। ये 7 से 8 लेवल इजीली आपको लिफ्ट दे देता है। और मैं आपको बता दूँ किस तरीके से कौन सी टेक्निक में इसकी मिक्सिंग रेशियो होने वाली है। अगर आप हाईलाइट्स कर रहे हैं तो गाइस इसमें स्कूप आता है इस तरीके का स्कूप, 2 स्कूप लेना है तो आपको 60 एम एल डेवलपर डालना है। ग्लोबल कर रहे हो तो 2 स्कूप में 60 एम एल डेवलपर आपको डालना है। और फ्री हैंड बैलियाज टेक्निक कर रहे हो तो 2 स्कूप में 40 एम एल आपको डेवलपर डालना है। इसमें डेवलपर हमें कम डालना है, क्यों डालना है गाइस, थोड़ा सा जो है बैलियाज में गाढ़ा बनाना होता है, क्योंकि हमें ब्रश को उस पर ना फॉइल लगानी होती है, ब्रश को इस तरीके से ऐसे चलाना होता है तो नीचे टपके ना, इसको इससे भी ज़्यादा गाढ़ा बनाया जाता है। और guys four comb on match technique, यानी कि जो ये टेक्निक्स होती है ना गाइस, ये वो वाली टेक्निक होती है, मतलब पैडल ब्रश में वो ब्लोंडर लगा के कॉम को एकदम स्ट्रेट खींचना। इसमें भी आपको ये गाढ़ा बनाना होता है। देखिए 40 एम एल डेवलपर डालना है। और आपको गाइस स्ट्रीकिंग कैप यानी कि फ्रॉस्टिंग कैप जो आती है, कैप में से हेयर निकालते हैं, इसमें भी आपको गाढ़ा बनाना होता है। तो इसमें आपको सिर्फ थोड़ा सा जो माइल्ड है इसमें ही बनाना होता है। ग्लोबल में भी थोड़ा 60 एम एल भी डालोगे गाढ़ा ही रहता है, लेकिन इसमें कुछ ज़्यादा ही गाढ़ा रहता है, इसमें आप 40 एम एल डेवलपर यूज़ कर रहे हो तो। और guys according to hair texture भी आप अपने डिपेंड कर सकते हो, या इसमें फोर्टी एम एल लिखा है तो ऐसा नहीं है कि आप फोर्टी डालो, अपने अगर बाल पतले हैं तो फिफ्टी एम एल डाल सकते हो थोड़ा सा माइल्ड करने के लिए, ठीक है गाइस। और I hope guys आपको अच्छे से मैट्रिक्स की थ्योरी अच्छे से समझ आ गई होगी गाइस। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अगर इसका पार्ट टू चाहिए तो और भी मैं पार्ट टू इसकी वीडियो बना दूंगा, मतलब काफ़ी ज़्यादा इसका जो सिलेबस है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, ये तो मतलब हाफ भी नहीं है, थोड़ा बेसिक बेसिक सा है, तो मैं इसका पूरा सिलेबस आपको मैं बता दूंगा। पार्ट टू चाहिए कमेंट करके मुझे जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी तो गाइस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना and don't forget to press the bell icon.